ग्रामीण इलाकों में लॉज कारोबार के आड़ में देह व्यापार काफी हद तक फल फूल रहा है। खेत खलियानों में अवैध रूप से चार पांच कमरे बनाकर सहजता से लॉज शुरू किए जा रहे हैं, जहां एक से डेढ़ घंटे के लिए रूम और लड़कियां आसानी से उपलब्ध कराई जाती है, जिसका ग्रामीण परिवेश और संस्कृति पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ रहा है। इसकी गंभीरता को देखते हुए 24 फरवरी की शाम सावनेर थाने के थानेदार रविंद्र मानकर ने अपने अधीनस्थ अधिकारी कर्मचारियों की मदद से धापेवाड़ा स्थित माही लॉज पर छापा मारा और लॉज के संचालक 32 वर्षीय सुशील नारायण गजभिये वाघोड़ा वार्ड क्रमांक दो सावनेर, विनोद जनार्दन खुरपड़े तीस वार्ड क्रमांक भालेराव स्कूल के पीछे सावनेर, पुरुषोत्तम उमाजी चिंचुलकर उम्र बासठ साल वाकोड़ी तहसील सावनेर, नंदलाल धोंडोबाजी गावंडे उम्र पचास साल मड़ा सावंगी तहसील कलमेश्वर तथा तीन युवतियों को गिरफ्तार कर पूछताछ के लिए सावनेर पुलिस स्टेशन लाया गया। तीनों युवतियों का बयान लेकर उन्हें शासकीय करुणा महिला छात्रावास पाटनकर चौक nagpur रवाना किया। माही लॉज के सुशील नारायण गजभिये और विनोद खोरपड़े युवतियां, लड़कियों और महिलाओं को वेश्यावृत्ति के लिए बुलाकर उन्हें प्रति ग्राहक कुछ रुपए भुगतान कर अवैध रूप से देह व्यवसाय कर रहे हैं। लॉज संचालक के खिलाफ शिकायत दर्ज की गई। सावनेर पुलिस निरीक्षक रविंद्र मानकर द्वारा विविध धाराओं के तहत यह मामला दर्ज किया है। इस मामले की जांच एपीआई वेंकटेश दोनोड़े कर रहे हैं। उपरोक्त कार्रवाई nagpur जिला ग्रामीण अधीक्षक हर्ष पोद्दार, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक डॉक्टर संदीप पाखले, उपविभागीय पुलिस अधिकारी अनिल मस्के के मार्गदर्शन में थानेदार रविंद्र मानकर के नेतृत्व में एपीआई वेंकटेश दोनोड़े द्वारा की जा रही है। 24 फरवरी को संपन्न उक्त कार्रवाई में महिला सहायक पुलिस निरीक्षक मंगला मोकाशे, सहायक थानेदार मनोहर गेड़ा एवं अन्य पुलिस अधिकारी कर्मचारियों ने भाग लिया। इसी तरह की कार्रवाई 7 सितंबर 2023 को सावनेर पुलिस स्टेशन के तहत धापेवाड़ा में माही लॉन्ज में की गई थी। थानेदार रविंद्र मानकर के नेतृत्व में यह कार्रवाई हुई थी। उस समय लॉन्ज संचालक सुशील गजभिये और विनोद खुरपड़े समेत सात आरोपियों को देह व्यवसाय करते हुए रंगे हाथ पकड़ा था। आरोपी को गिरफ्तार कर उसके पास से करीब एक लाख तेरह हजार छह सौ पचास रुपए की कीमती सामान जब्त कर सावनेर पुलिस ने आरोपी को मैजिस्ट्रेट के प्रथम श्रेणी न्यायालय कलमेश्वर में पेश कर तीन दिवसीय पुलिस हिरासत की मांग की है। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेले।